अस्लामुलेकुम फ्रेंड्स my name is अब्दुलहनान and you're watching study वाले class दोस्तों आज के lecture में हम ये पढ़ेंगे कि what is distance and what is displacement तो first of all ये हमें पता है कि distance और displacement जो है वो physics में बहुत ज़्दा यूज होने वाली terms है तो इनकी जो understanding है वो भी जो है वो clearly होने चाहिए ताकि आपका जो concept है वो build हो ठीक है तो हम start करते हैं कि what is distance तो distance के पहली अगर हम definition देखें तो distance is a scalar quantity that refers to how much ground an object has covered during its motion तो first of all distance जो है यह आपको पता है कि जो distance है वो scalar quantity है यानि कि जो scalar का मतलब कि उसके सिरफ magnitude है ठीक है उसके बाद जो इसका जो definition है वो यह है कि how much a ground an object has covered during its motion मतलब कि how much path how much length how much track जो है वो distance जो के body है उसने covered की है वो ही उसका जो है वो उसका distance होता है ठीक है मतलब for instance कि अगर आप इस graph में देखें तो यह जो अगर एक body यह जो point है यह जो है ना यह इसका रह यह reference point है और इसकी जो motion है वो टू डिमेंशनल है यह जो इसका जो है पात को covered किया है वो इसका जो है ना क्या है जो total distance होगा ठीक है आगे हम बढ़ते हैं कि what is displacement है displacement is a vector quantity that refers to how far out of place and objectives it is the objects overall change in position तो first of all है हमें पता है कि displacement vector quantity है मतलब कि इसका magnitude के साथ-सकी इसकी direction भी होगी उके उसके बाद यह है कि इसका meaning है तो how far out of place an object is मतलब कि अब object अपने reference point से जहां से उसने जो motion अपनी start गी है उससे कितनी far है ठीक है कितनी far है यानि कि जो उसकी जो motion end हो रही है वो कितनी far है उसकी initial position से ठीक है तो it is the objects overall change in motion change in position बनी कि जो उसकी जो position जो है वो चैंज भी है उसमें जो overall जो चैंज आया है यानि कि overall का मतलब कि हम इसमें जो है वो total जो final minus total initial करते हैं जो कि हम आगे पढ़ेंगे तो आगे हम उसको पढ़ते हैं है कि displacement describes how far and in what direction the body has been displaced from original position तो इसमें डिस्प्लेस्मेंट के पहली है कि displacement describe कर दिया है कि how far जो है वो मतलब कितना दूर अपने original position से डिस्प्लेस हुई है कितना जो है उसने अपने original position से अपनी जो जो पॉजिशन है वो कितनी जो है वो चैंज गी है वह पहली बात सेकंड यह कि किस डिरेक्शन में उसने कि है क्योंके जो जो क्योंके जो डिस्प्लेस्मेंट होती है वो बेसिकली एक डिरेक्शनल कॉंटिटी है तो इसलिए इसकी जो है वो मेगनिट्यूड इसकी वैल्यू के साथ साथ कि इसकी डिरेक्शन का भी पता होना चाहिए ओके आगे कंसर्प्ट इसका यह कि displacement is change in position of an object we use the symbol delta x for displacement where delta means change a vector quantity with units of distance first of all हमने बढ़ा के displacement जो है वो change in option of an object है निकि जो object की जो position है जो कि एक reference point से जो change हो रही है वो जो change है वो बिसकली displacement है ठीक है उसके बाद हम displacement के लिए बहुत सारी symbol use करते हैं delta l delta d delta r के जो लिकिन जो हम यहां यूज कर रहे हैं जो कि generally हम अपने books में use करते हैं वो वो delta x है ठीक है और इस delta x में जो delta है वो basically उसका मतलब है जो change होता है ठीक है हम change के लिए जो physics में जो जो के हम symbol use करते हैं वो delta का होता है और अगर हम इस displacement को short sentence में define करें तो हम के a vector quantity with units of distance नहीं के distance की unit मतलब जो तो distance की unit का मतलब distance की unit में higher होने वाली quantity जो के एक vector quantity है ठीक है तोस्तों आगे जो इसका point है लेकिन point से पहले आप अगर आप इस diagram में देखें तो हमने पहले कहा था कि अगर एक सी जो इसने जो जो ए से सी जो वो path है वो शो कर रही है इसमें उसकी displacement अब यह से सी क्यों है अब हम थोड़ा सा आगे पहले पढ़ते हैं फिर इसमें हम इसको और मजीद discuss करेंगे तो आगे जो point है यह है कि both have same units and dimensions unit जो है वो इसकी meter M है ठीक है दोनों की unit एक ही है और जो dimension है वो L है ठीक है L जो कि हम bracket के साथ लिखते हैं ठीक है उसके बाद point यह है कि distance is a total amount the object has moved this depends on the whole path traveled not just a starting and ending points distance traveled is always a non-negative number a scalar quantity with units of distance तो थोड़ा long sentence है अब उसका जो meaning है वो बहुत ही इस असान है first point हमने यह बात कि है कि distance जो है वो total amount object has moved यह जो total जो length जिस ट्रैक में जो object यह उस object ने वो basically distance है first point यह था आगे यह है कि जो distance होता है वो depend करता है whole path traveled पर ठीक है वो यह depend नहीं करता है कि body ने कांसे से start की है और कहां पर end हो रही है ठीक है बलके वो जो हो होल पाथ यानि कि whole path जो के body ने cover गी है वो basically उसका distance है ठीक है उसके बाद जो हम कहते हैं कि distance जो है वो basically जो distance traveled is always a non-negative number यानि कि distance जो है वो कभी भी जो है वो क्योंकि जब body जो है वो एक कोई मिलब जब travel कर रही है तो वो जो है वो अपनी position से थोड़ा सा आगे मिलब जाएगी हम कभी भी यह नहीं कह सकते कि वो वो negative terms में उसने distance cover की है क्योंकि जो length है वो हम लेते ही उसको जो है वो positive या फिर जिरो अगर हम reference पॉइंट में लें तो distance जो है वो एक non-negative number होता है ठीक है यानि कि scalar quantity with units of distance यहीं बात है कि हम इसको non-negative इस लेते हैं क्योंकि है तो distance है वो scalar है और हमें पता है कि scalar जो है वो सिर्फ इसकी magnitude एक value होती है अगर इसकी direction होती तो वो distance नहीं होता है वो distance नहीं होता है बलके वो displacement होती ठीक है तो यह आपने इसका जो difference है वो आपने ने थोड़ा सा मजीद क्लिरिफाय करना है ठीक है आगे जी जो point है वो यह है कि distance is the scalar measure of the interval between two locations measured along the actual path connecting them तो distance जो है वो हम पहले तो हमने कहा कि एक scalar measure ठीक है वो तो हमें अब यह तक पता चल चुक है आगे यह है कि scalar scalar measure of the interval between two locations measured along the actual path connecting them तो basically जो distance जो है वो हम basically जो जो के हम measure करते हैं along the length of the track तो वो हम actual track को measure करते हैं चाहे actual track जो है वो state हो या फिर curve हो जो भी हो लेकिन हम actual जो track जो के body ने covered गिया है वो basically उसका distance होता है ठीक है अगर आप इसमें देखें इसी में तो जो a से b c जिब basically यह एक distance है ठीक है जो के कर पाथ है लेकिन अगर इसी में जो हो एक state path होता तो वो भी जो है ना उसका क्या होता कि वो भी distance होता तो हम distance के लिए हमेशा actual path को use करते हैं next point यह है कि distance is the next point यह है कि displacement is the vector measure of the interval between two locations along the shortest path connecting दो अभी आपने यहां खूर करना है ठीक है पहली बात हमने कहा कि जो displacement जो है वो वेक्टर वेक्टर मैयर है यानि कि जो वेक्टर मैयर का मतलब उसमें magnitude के साथ साथ direction भी होती है ठीक है यह हो गया उसके बात हमने कहा कि यह basically जो जो shortest path है ठीक है जो shortest path हमने यहां का और हमने यहां का कि यह factors है तो यह लास पॉइंट हो यह कि distance होता है वह हम हमने पहली कहा था कि non negative number होता है कि इसे वजह सबस्टिव होता है और जो उसका reference point हो जिरो होता है लेकिन जो displacement है वह basically positive जिरो और Negative हो सकता है क्योंकि यह एक directional quantity है है ठीक है अभी हमने शो कहा था किया हम इसमें it कि एस इसमें जो स्कक्रादाध युक्ट कर थे ज slip a जो चेंज न पोजिशन है वो डिफायल करते हैं को के मैं तो आज के लिए वह इतना ही अब इसका पार्ट जो है वह वह जो यह सकती जो यह जो एफस्टाइब आसे पार्टीट नहींद सब्सक्राइब तो आज के लिए सिर्फ इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को करें और शेयर भी करें तो हम मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाफिस